हाय, मेरा नाम है मीनू गुप्ता और आज मैं हर उस स्टूडेंट के मन की बात करने वाली हूँ जो इस समय पर SSC JE 2023 की या उसके बाद भी जो एग्जाम्स है बट स्पेसिफिकली SSC JE 2023 की प्रिपरेशन कर रहा है। आप हर वो स्टूडेंट, चाहे वो सेल्फ प्रिपरेशन कर रहा हो, चाहे वो किसी इंस्टीट्यूट से एनरोल्ड हो या हमारे साथ पीडब्ल्यू के साथ प्रिपरेशन कर रहा हो, हर स्टूडेंट के मन पे इस समय पे ये सबसे बड़ा सवाल है कि अगर हम SSC JE 2023 को क्लियर करना चाहते हैं, उसमें बहुत अच्छी रैंक लेके आना चाहते हैं, अपने मन का डिपार्टमेंट लेना चाहते हैं, तो भाई मुझे किस तरीके से अपनी प्रिपरेशन करनी चाहिए। और सबसे बड़ा सवाल ये यहाँ पर लिखा हुआ है कि कब तक आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाना चाहिए। वो सारे स्टूडेंट्स जो हमारे साथ एनरोल्ड हैं या पीडब्ल्यू के साथ तैयारी कर रहे हैं या आप किसी और भी इंस्टीट्यूट में तैयारी कर रहे हो, ये जानना बहुत ज़रूरी है कि भाई सिलेबस कब तक पूरा हो जाना चाहिए। ठीक है, उसके साथ साथ मैं रिवीजन कैसे करना है साथ साथ में उसके बारे में भी बात करूंगी। ठीक है, सो सबसे पहला चीज है कि हम ये जान लें कि भाई हमारा एग्जाम कब है, राइट। हमारा SSC JE 2023 का एग्जाम कब है, तो सभी लोगों को पता ही है यार कि नाइन्थ, नाइन्थ से लेकर के नाइन्थ से लेकर के इलेवेंथ अक्टूबर तक आपका तीन दिन आपका SSC JE का एग्जाम होने वाला है और सारे ब्रांचेस के लिए ये ऐसा ही होने वाला है। ठीक है, सारे ब्रांचेस के लिए होने वाला है, चाहे आप सिविल ले लो, मैकेनिकल ले लो, इलेक्ट्रिकल ले लो, तो हम यहाँ पे तीनों तीनों ब्रांचेस की बात करेंगे। ठीक, तो चलो डियर, सेशन को स्टार्ट करने के पहले मैं आपसे ये बात बता देती हूँ या मैं कहना चाहती हूँ कि इस समय पे आप यूट्यूब खोल के देखोगे, हर वो स्टूडेंट आपको ज्ञान दे रहा है, हर वो व्यक्ति आपको ज्ञान दे रहा है जिसने कभी SSC JE निकाला भी नहीं होगा, जिसने कभी गेट का पेपर दिया भी नहीं होगा, वो भी आपको ज्ञान दे रहा है कि भाई इस वक्त आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाना चाहिए, इतना आपका हो जाना चाहिए, उतना आपका हो जाना चाहिए। बट मैं आपको बता दूं बहुत डिफरेंस है। देखिए, सबसे पहले सबसे दो बड़े एग्जाम होते हैं हमारे आईआईटी और नीट के। आपने अगर उसकी प्रिपरेशन की होगी तो वहां पे से तीन सब्जेक्ट होते हैं, है ना। तो वहां पे अगर आप देखोगे तो ठीक है कि तीन सब्जेक्ट्स के साथ डील करना है तो भाई आप अपने सिलेबस को छः महीना सात महीने में कवर कर लो या एग्जाम के छः महीने पहले कवर कर लो, फिर आप उसमें सोचते रहो, प्रैक्टिस करते रहो। बट यहाँ पर डियर आप इंजीनियरिंग के, है ना, चाहे मैकेनिकल हो, चाहे इलेक्ट्रिकल हो या सिविल, मैकेनिकल और सिविल की बात करूँ लगभग चौदह से पंद्रह सब्जेक्ट हैं टेक्निकल, इलेक्ट्रिकल के भी लगभग इतने ही होंगे मैं मान के चल रही हूँ। तो इतने सिलेबस को जो आप डिप्लोमा के तीन साल में या बीटेक के चार साल में पढ़ते हो, उसे आप डियर सिर्फ एक साल प्रिपरेशन का देते हो। आप जब भी किसी भी इंस्टीट्यूट के साथ एनरोल करते हो ना, तो आप सोचो इस बात को, आप सिर्फ और सिर्फ एक साल के लिए ही टाइम देते हो, तो डियर दैट रिक्वायर्स टाइम, है ना। वो रिक्वायर, अब वो ज़माने चले गए कि भैया छः महीने पहले हमने सिलेबस कंप्लीट कर लिया, उसके बाद हम रिवीजन कर रहे हैं और प्रैक्टिस करके अपना पेपर दे दे रहे हैं। अब वो ज़माने नहीं है डियर, आप अब कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप हमारे साथ कर रहे हो चाहे किसी और के साथ कर रहे हो। मैं बार बार इसलिए रिपीट कर रही हूँ क्योंकि ये जो सेशन है ये सबके लिए है, ये सबके लिए है डियर। वो ज़माने चले गए, आपको अब इस बात पे ज़्यादा ध्यान देना चाहिए कि आप जो कुछ भी पढ़ रहे हो तो क्या आप उसको एग्जाम तक लेके जा भी पा रहे हो या नहीं जा पा रहे हो। देखो कितने दिन बचे हैं एग्जाम में। आज अगर ट्वेंटियथ ऑफ जून को मैं ये रिकॉर्ड कर रही हूँ सेशन, तो लगभग 110 दिन बचे हुए हैं ना, तीन महीने बचे हुए हैं। तो अब कोई ये कहेगा कि हाँ एटलीस्ट तीन महीने पहले आपको सिलेबस कर लेना चाहिए या एटलीस्ट दो महीने पहले सिलेबस कर लेना चाहिए या वन एक महीने पहले कर लेना चाहिए, तो लास्ट का एक महीने बचेगा, इसमें ये कर लूंगा वो कर लूंगा रिवीजन कर लूंगा। डियर अब वो सिचुएशन नहीं है, आपको पता होना चाहिए सिलेबस इतना लेंदी है और वो सबके साथ है, आप अकेले नहीं हो, सारे के सारे स्टूडेंट सेम चीज़ फेस कर रहे हैं। सिलेबस इतना लंबी है, लंबा है कि आपको सिलेबस कवर कर लेना है एग्जाम के पहले पहले तक, बट उसके साथ साथ आपको मेक श्योर करना है कि क्वालिटी एडिशन होता रहे, आपके माइंड का लेवल ऊपर होता रहे। फॉर एग्जाम्पल मैंने सिंपल एनालिसिस बना के रखी है, आपके पास 24 घंटे होते हैं ना, यू हैव 24 आवर्स, है ना, आपके पास 24 घंटे होते हैं। 24 घंटे में 8 घंटे आप अपनी स्लीप को दे दीजिए, ठीक है। हाँ, स्लीप को देने के बाद डियर आप मान लीजिए 6 से 7 घंटे आप क्लासेस कर रहे होंगे, किसी भी इंस्टीट्यूट में कर रहे होंगे, मान लीजिए 7 आवर्स आप क्लासेस कर रहे होंगे, ठीक है। इसके बाद आपके पास कितना समय मिलता है, समय रह जाता है लगभग आप ये कह लो 9 से 10 आवर्स का समय आपके पास रह जाता है। ये वो समय है नींद का निकालने के बाद आपको दुनियादारी छोड़ देनी है और साथ साथ में एटलीस्ट एक से दो, एक नहीं दो, मिनिमम दो सब्जेक्ट डेली आप रिवाइज करते चले, चाहे एक घंटा करें चाहे दो घंटा चले, उससे रिलेटेड क्वेश्चंस को सॉल्व करते रहें साथ साथ। ये आपका स्केड्यूल होना चाहिए सितंबर के एंड तक। मान लीजिए 12-13 अक्टूबर को, तो 1 अक्टूबर तक एटलीस्ट या 31 सितंबर तक आपको ये मान के चलना है आपके पास 24 घंटे हैं, आप 8 घंटे सो लोगे, उसके बाद 7 घंटे आप क्लासेस करोगे। क्लासेस करने के साथ साथ डियर 9 से 10 घंटे ये हैं, ये 9 से 10 घंटे हैं जो आपका सिलेक्शन को डिफाइन करेंगे।
You believe it और नॉट, ये नहीं डिफाइन करेगा, ठीक है। ये तो ठीक है, आप सात घंटे आप क्लासेस कर रहे हो वो ठीक है, बट जो स्टूडेंट, हर वो स्टूडेंट ये नौ से दस घंटे का मैक्सिमम यूटिलाइजेशन कर लेगा ना, क्वालिटी एडिशन कर लेगा ना, बेस्ट एफिशिएंसी को मैक्सिमम करके जो सब्जेक्ट पढ़े गए हैं, ऑलरेडी पढ़ चुके हो, फ्लूइड ऑलरेडी पढ़ चुके हो, सोम ऑलरेडी पढ़ चुके हो, और भी सिविल के सब्जेक्ट या मैकेनिकल के सब्जेक्ट आप पढ़ चुके हो, उनको साथ साथ में रिवीजन करते अगर आप चल रहे हो, मतलब क्या है, ऐसा नहीं होना चाहिए सितंबर करते करते सिलेबस ही कवर करते रहेगा, जो पहले पढ़ा था हवा है साफ, ये नहीं होना चाहिए। बस इस बात को आपको ध्यान देना है। ये नौ से दस घंटे क्लासेस के अलावा जो आपके पास है, कितना इफेक्टिवली एंड कितना एफिशिएंटली आप यूटिलाइज कर रहे हो, ये ज़रूरी है। तो सिलेबस कवर करने के पीछे मत भागो। देखो यार, सिंपल सी बात है, आप सबसे पहले देख लो कौन कौन सी पार्ट आता है एसएससी में, उसी हिसाब से सबसे पहले सिलेबस कवर करिए, है ना। जो सबसे ज़्यादा आता है उसको सबसे पहले कवर करिए, जो सबसे कम आता है उसको नीचे करते जाइए। और फिर क्या होगा, जो सबसे कम आता है वो आप अगस्त या सितंबर में कवर कर रहे होंगे, जो सबसे ज़्यादा आता है वो आप पहले ही कवर कर चुके होंगे और दो दो तीन तीन बार चार चार बार रिवीजन क्वेश्चन सीरीज सब कुछ कर चुके होंगे, राइट। अब देखो ये इंपॉर्टेंट, ये मैंने बोला कि सिलेबस कवर करने के पीछे मत भागिए। हाँ वो तो होता ही जाएगा, अगर आप हमारे साथ पीडब्ल्यू में हैं तो सिलेबस तो हम करवा देंगे, ठीक है। अब आपको ये ध्यान देना है कि भैया ये नौ से दस घंटे कैसे इंपॉर्टेंट तरीके से आप इसको करोगे, साथ साथ रिवीजन कैसे करें। देखो मैंने अभी अभी आपको बोला कि लगभग आप मान लो आठ से नौ घंटे हैं आपके पास, अब साथ साथ में रिवीजन कैसे करें। डियर सबसे पहले अपना जिगरा जो है ना उसको मजबूत बना लीजिए, क्योंकि इस लेवल की मेहनत करने में ना अच्छों बच्चों के पसीने, खून और तेल सब कुछ जो है ना सब निकल जाता है। जब आप सिर्फ आठ घंटा सो रहे हो, बाकी समय क्लास कर रहे हो, फिर आठ से नौ दस घंटे जो है अपनी एफिशिएंसी बढ़ाने में लगे हुए हो, रिवीजन करने में, तो जिगरा मजबूत होना चाहिए। वही लोग कर सकते हैं और वही लोग एक्चुअली कॉम्पिटिटर हैं भी। जो लोग ये आठ से नौ घंटे यूटिलाइज नहीं कर रहे ना, वो आपके कॉम्पिटिशन में है ही नहीं, पहले ही बात आप ये जान लो, ठीक है। अब साथ साथ रिवीजन करने का सबसे बेस्ट तरीका होता है रात में सोने के पहले आप इस आठ से नौ घंटे का दो से तीन घंटा रात में सोने के पहले ज़रूर दीजिए। दो सब्जेक्ट जैसे कि जुलाई, मान लीजिए जुलाई है, जुलाई में आपको जो आप पढ़ रहे हो क्लासेस के साथ साथ, क्लासेस के साथ साथ दो सब्जेक्ट जुलाई में आप रिवीजन करेंगे। फिर उसके बाद डियर क्लासेस के साथ साथ मेक श्योर आप तीन तीन सब्जेक्ट डेली का रिवीजन के लिए जून जुलाई अगस्त में रखेंगे। एंड मेक श्योर डियर सितंबर आते आते जो पढ़ रहे हो सब्जेक्ट वो तो ठीक है, पर इन आठ से नौ घंटे में पांच पांच सब्जेक्ट एक साथ लेके चलो।
किसके लिए? रिवीजन के लिए। जुलाई में दो सब्जेक्ट, अगस्त में तीन सब्जेक्ट एक साथ, सितंबर में पांच पांच सब्जेक्ट एक साथ, और सितंबर एंड आते आते पूरा के पूरा चौदह सब्जेक्ट एक साथ। समझे क्या? ये आपका टेक्निक होना चाहिए। जुलाई, अगस्त, सितंबर, धीरे धीरे, ऐसा नहीं है एक ही दिन में फाड़ डालूंगा सब कुछ कर डालूंगा, नहीं, एक दिन में नहीं, धीरे धीरे अपने आप को बढ़ाने की कोशिश करिए। जुलाई के पहले पंद्रह दिन दो सब्जेक्ट कोई भी उठा लीजिए, सोम उठा लीजिए, एफएम उठा लीजिए, जो क्लास में चल रहा है उसके साथ रिवाइज करते चलिए, क्वेश्चन करते जाइए, टेस्ट सीरीज ज़रूर दीजिए। जहां कहीं भी टेस्ट आपको मिल रहा है अटेम्प्ट कर लीजिए, टेस्ट दीजिए, और इस तरीके से करते करते डियर तब आप मेक श्योर कर पाओगे कि पूरे के पूरे चौदह से पंद्रह टेक्निकल सब्जेक्ट अब सितंबर तक एक साथ उनका जो अपने दिमाग में है ना वो लेके आप चल पाओगे। फिर एग्जाम में बैठोगे, you will perform the best, तब आप जाके बेस्ट परफॉर्म करोगे। लेकिन अगर ये नहीं किया, अगर इस समय पे आप नहीं जागे, वो है ना स्वामी विवेकानंद का उठो जागो और तब तक चलते रहो जब तक आप पंद्रह सब्जेक्ट में ना पहुंच जाएं, बस वही है, उठ जाइए, जाग जाइए। Count down has begun, count down, एक एक सेकंड काउंट करके अपनी प्रिपरेशन को आगे लेकर के जाइए। इस बात पे सबसे ज़्यादा साथ साथ रिवीजन के ये जो आठ से नौ घंटे हैं, इनका utilization best, efficiently, effectively, highest productivity आपको शो करनी है इन तीन महीने में। एंड यार जो स्टूडेंट ये कर लेगा वो सेलेक्ट हो जाएगा। ठीक है, आई होप that मेरा ये छोटा सा वीडियो आप लोगों के लिए आपके जीवन में थोड़ा सा बदलाव लाएगा, शायद आप जाग जाएं और तब तक चलते रहें जब तक आपका सिलेक्शन ना हो जाए। Thank you so much.